Indian Navy Zindabad, भारत जिंदाबाद के नारे और किसी ने नहीं बल्कि अब पाकिस्तानियों के द्वारा लगाए गए हैं, क्योंकि भारतीय नौसेना के द्वारा डेयरिंग operation को करते हुए ईरान की फ्लैग वेसल को फिर से दोबारा रेस्क्यू किया गया और इसमें जो 23 Pakistani nationalist थे उनको भारतीय नौसेना के मार्कोस कमांडो के द्वारा सुरक्षित बचा लिया गया है। हम सभी जानते हैं कि पिछले साल से ही सोमालियन पायरेसी चरम पर है और वो लगातार पूरे Arabian Sea को अपना निशाना बनाए हुई हैं और इसी के साथ इनके द्वारा जो है अभी हाल ही में ईरान के फ्लैग वेसल को आपका कैप्चर किया गया और उस फ्लैग वेसल ने Indian Navy की तत्काल मदद मांगी और भारतीय नौसेना ने अपने anti piracy operation, operation Sankalp को करते हुए वहां पर अपने नौसैनिक जहाजों और मार्कोस कमांडो के साथ पहुंचती हैं, जहां पर फ्लैग वेसल जिसका नाम Al-Kambar था और इसमें कुल 23 पाकिस्तानी नौसैनिक सवार थे, उनको भारतीय नौसेना ने 12 घंटे चले operation में रेस्क्यू किया। हम सभी जानते हैं कि Arabian Sea में किस प्रकार से पायरेसी का आपका खतरा बढ़ता जा रहा है और इस कारण से Arabian Sea में सबसे बड़ी अगर फौज हम देखें तो वो हमारी Indian Navy है और Indian Navy ने इन सभी नौ के नौ somalian pirates को आपका गिरफ्तार कर लिया है और अब इनको भारत आपका लाया जा रहा है। इससे पहले आपको याद होगा कि हमने पहले भी जो है पाकिस्तानी नागरिक और इरानियन वेसल्स को आपका बचाया हुआ था और सोमालिया के 35 pirates को यानी कि समुद्री लुटेरों को भारत के लिए पूछताछ के लिए आपका लाया गया है। भारतीय नौसेना अपने मैरीटाइम operation में जो हमारी मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसको चाक चौबंद करते हुए पूरे Arabian Sea में तैनात है और किसी भी प्रकार की अगर गुस्ताखी चाहे वो हौथीस के द्वारा की जाए या फिर somalian pirates के द्वारा की जाए तो उसको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए मार्कोस कमांडो वहां पर आपकी मौजूद है। भारतीय नौसेना Maritime Anti-Piracy Act 2022 के तहत जो है अपनी additional legal proceedings को कर रहेगी और जो पहले से 35 आए हैं और अब जो 9 आपके आए हैं उनके ऊपर भारतीय कानून के तहत आपके मुकदमा चलाया जाएगा। अब यह operation भारतीय नौसेना ने किस प्रकार से किया, जैसे ही 29 मार्च को रात को हमारे Indian Navy को यह कॉल आती है pakistan के द्वारा कि देखिए हमको, आ, somalian pirates के द्वारा कैप्चर कर लिया गया है, तो सबसे पहले हमारी Indian naval ship INS Sumedha वहां पर जाती है, उसको इंटरसेप्ट करती है और उसके बाद हमारी guided missile frigate INS Trishul उस operation में आपका सम्मिलित होती है और दोनों तरफ से भारतीय नौसेना अपने इन दोनों शिप से उनको घेरती है और ये सभी चीजें operation संकल्प के द्वारा चलाई जा रही हैं, जिसको भारतीय नौसेना ने वर्ष 2019 में चलाया था।
और आपको मैं बता दूं कि हमारे Indian Navy ने Arabian Sea में टोटल अपने टेन वॉरशिप्स अर्थात डिस्ट्रॉयर को आपका लगाया हुआ है, क्योंकि यहां पर सोमालियन पायरेसी का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है और ये एक प्रकार से विश्व की शांति के लिए बाधा है और पूरे Arabian Sea में जो है एक प्रकार से केओस का स्थिति उत्पन्न करते जा रहे हैं। अगर आप सऊदी अरब के साउथ में देखोगे तो यमन देश आता है, यमन में हौथीस हैं जो कि अमेरिकन और यूके के फ्लैग वेसल को निशाना बना रहे हैं। अमेरिका एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जैसे हाथी के दांत दिखाने के कुछ और खाने के कुछ हैं, उसी प्रकार से वो कार्रवाई करता है और उसको सिर्फ और सिर्फ अपने से मतलब है। लेकिन भारतीय नौसेना पूरे रीजन के लिए कार्य कर रही है और इन्होंने दूसरी बार पाकिस्तान के नागरिकों को आपका सोमालियन पायरेट से रेस्क्यू किया हुआ है। तो यहां पर आप देख पा रहे हो कि Arabian Sea है और यहां पर सबसे बड़ी तादाद में शक्ति के साथ भारतीय नौसेना लगी हुई है, जहां पर चाहे आपका गल्फ ऑफ अदन हो, आपका स्ट्रेट ऑफ होर्मुज हो, वहां पर Indian Navy जो है विश्व के सभी वेसल्स को और मेनली मर्चेंट वेसल को आपका सुरक्षित करती है। ये जो आप शेडेड रीजन देख रहे हो वो सोमालियन पायरेट्स का आ, हमला करने का रीजन है और इतने दायरे में अगर कोई शिप आती है तो ये उसको जो है कैप्चर कर लेते हैं। लेकिन भारतीय नौसेना से ये काफी खौफ खाते हैं और अब इनके सपने में भी भारतीय नौसेना आ रहे हैं और हमारे मरीन कमांडोज आते जा रहे हैं। तो भारतीय नौसेना के द्वारा एक बार फिर से heroic rescue hijacked Iranian ship का किया गया है, जिसमें हमने विश्व को और मेनली पाकिस्तान को दिखाया कि देखो हम युद्ध की स्थिति में सबसे सक्षम हैं और अगर हमको रेस्क्यू करना पड़ा तो हम अपने दुश्मन देश के नागरिकों को भी बचाते हैं। चलिए जानते हैं मार्कोस कमांडो के बारे में। इनका पूरा नाम मरीन कमांडोज होता है। वर्ष 1986 में इनको आपका गठन किया गया था और जल थल नभ किसी भी टेरेन में किसी भी जगह कठिन से कठिन operation को कर पाने में ये सक्षम रहा करते हैं। द फ्यू द फियरलेस इनका मोटो है और इसी मोटो के साथ ये विश्व शांति के लिए अपना अथक प्रयास कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। साथ ही साथ Fact Flicker के इस चैनल को आप सभी सब्सक्राइब जरूर कर दें।